हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम लेके आए हैं Mock Test नंबर थ्री, जिसमें हम अकाउंटेंसी के थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, जिसमें आप अपने आप को टेस्ट करें, अपने आप को एनालाइज करें कि आपका जो सात आठ दिन के बाद एग्जाम है उसमें आप कितना स्कोर कर सकते हो। ये एक प्रॉपर मॉडल पेपर की तरह रहेगा आपके लिए, आपके एनालाइजेशन के लिए बड़ा महत्वपूर्ण रहेगा। तो इसे आप एंड में कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर ज़रूर लिखना। हमारा मकसद यही है आप तक ज़्यादा से ज़्यादा MCQ पहुंचाए जाए। ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे बढ़ते हैं। और जो इस चैनल पर नए हैं वो सबसे पहले नीचे जाके सब्सक्राइब बटन को दबा लें, ताकि कोई भी नई नोटिफिकेशन, नई भी कोई भी नया कोई अपडेट होगा आपको सबसे पहले मिले। तो चलो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which is the first step of accounting process. कौन सा अकाउंटिंग प्रोसेस का पहला स्टेप है? ठीक है, ये इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग से आ गया। तो I M R C that is first आपका आ जाता है आइडेंटिफिकेशन, तो इसका आंसर है सी वन। वो आपकी सभी को पता होगा। Second question, which of the following is not a nominal account. नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन सा नॉमिनल अकाउंट नहीं है? Outstanding salary, salary, interest paid की कमीशन सेव। नॉमिनल अकाउंट वो अकाउंट होते हैं जिसमें इनकम गे, इनकम गेन, आपका लॉस, एक्सपेंसेस आ जाते हैं। लेकिन इनमें से कोई एक आइटम है जो ये आई, आपकी एक्सपेंसेस और गेन में डील नहीं करती, तो वो है आपकी आउटस्टैंडिंग सैलरी। अब आउटस्टैंडिंग सैलरी है कौन सा अकाउंट, ये भी आपको पता होना चाहिए, that it is a personal account, representative personal account. ठीक है। Third question, for every debit there will be an equal credit according to which concept. मतलब हर एक डेबिट के बराबर एक क्रेडिट भी होना चाहिए किस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग। तो इसका आंसर आपका रहता है अकॉर्डिंग टू ड्यूल एस्पेक्ट, हमेशा डेबिट के बराबर क्रेडिट होना चाहिए। Question number four, according to the business entity concept. Business entity concept के अकॉर्डिंग क्या बोलता है? बिजनेस एंटिटी के कंसेप्ट के अकॉर्डिंग कहता है बाय बिजनेस और जो बिजनेसमैन है वो दो अलग-अलग इंसान हैं, ठीक है, उसी कारण इन दोनों में ट्रांसैक्शन हो पाती है, उन्हीं कारण हम कैपिटल की रिकॉर्ड करते हैं। तो इसका आंसर क्या रहेगा, transaction between business and its owner are recorded from the business point of view. Business के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने ट्रांसैक्शन करनी है और बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट ये ही कहता है।
Next question, Romesh buys goods on credit from Lara but finds that some of them are faulty. Romesh ने क्या किए, गुड्स परचेज किए लारा से, but after some time he found some faulties, कुछ फॉल्ट निकला कुछ प्रोडक्ट्स में। What document would Ramesh return to Lara with a faulty goods? अब वो फॉल्टी गुड्स भी प्रोवाइड करेगा और साथ में गुड्स, गुड्स के साथ साथ एक डॉक्यूमेंट भी देगा। वो कौन सा डॉक्यूमेंट होगा? परचेज रिटर्न पे आपने कौन सा डॉक्यूमेंट देना होता है? That is debit note. Next question, expenses paid by a business decrease. जब आप एक्सपेंस पे करते हो तो वो बिजनेस का क्या डिक्रीज करती है? कैश, कैपिटल की बोथ ए एंड बी की नन ऑफ these. तो इसका आंसर आ जाता है both. According to accounting equation, accounting equation में समझ लो आप दे रहे हो सैलरी, आप क्या कर रहे हो, सैलरी दे रहे हो, सैलरी में पैसा जाएगा, कैश तो लेस कर दिया, और साथ में ही मैंने आपको बताया था कोई भी एक्सपेंस होगा उसे कैपिटल में से रिड्यूस करो, कोई भी इनकम होगी उसे कैपिटल में इंक्रीज करो। तो ये आपका एक्सपेंस की बात हो रही है, तो बोथ ए एंड बी इसका आंसर रहेगा। Seventh question, sale of fixed assets for cash would. आपने फिक्स्ड एसेट बेचा है कैश पर, आपने फिक्स्ड एसेट बेचा है कैश पर, आपने बेचा है तो कैश क्या होगा, इंक्रीज, और फिक्स्ड एसेट क्या होगा, डिक्रीज। कैश क्या होगा, बढ़ेगा, फिक्स्ड एसेट क्या होगा, घटेगा। तो इसका आंसर क्या रह जाएगा, increase current asset and decrease fixed asset. ठीक है। Eighth question, if one of the car purchased by car dealer is used for business purpose instead of resale, then it should be recorded by. अब वो कह रहे हैं अगर एक कार कोई इंसान खरीदता है और वो कार डीलर ही है, उसका अपना व्यापार कार डीलर का ही है, उसने गाड़ी खरीदी हुई थी पहले की शोरूम से उठा के, उसका मन कर गया कि मैं इसे बिजनेस पर्पस के लिए लगा लेता हूं, रीसेल के इंस्टेड ऑफ रीसेल मैं उसे बिजनेस पर्पस के लिए लगा लेता हूं। तो इस टाइम पे इसकी जनरल एंट्री क्या होगी? बिजनेस में क्या आया? बिजनेस में आया कार, कार अकाउंट डेबिट, जो आया वो डेबिट, जो गया वो क्रेडिट। सेकेंडली आपका क्या गया? अगर तो गाड़ी खरीदते हमारा कैश जाता है, लेकिन हमारा कैश नहीं जा रहा, हमने गाड़ी पहले की खरीदी हुई थी, हमारे शोरूम में थी, मुझे शोरूम में पड़ी पड़ी अच्छी लग गई, मैंने उसे परचेज किया है, परचेज से काट लूंगा। ठीक है, मैं उसे क्या करूंगा, परचेज से काट लूंगा। तो एट्थ का आंसर क्या रहेगा, C one.
Ninth question, which of the following entry will be recorded when the bad debts are recorded, recovered, sorry. Bad debts जब आप रिकवर करोगे उस टाइम पे एंट्री क्या होगी? पैसा आया, कैश को डेबिट कर दो। टू क्यों आया? बैड डेट्स रिकवर्ड, इसलिए इसका एंट्री क्या रहेगी? A one. Tenth question, when a liability is reduced और decrease it is recorded on the, जब आपकी लाइबिलिटी घटेगी तो वो आपने कहां पे रिकॉर्ड करना है उसके अकाउंट के, तो वो हम उसके करते हैं, लाइबिलिटी की प्लस वाली साइड होती है क्रेडिट और माइनस वाली साइड होती है debit. That is on debit side as well as left side भी आप क्या है सकते हो। तो टेंथ का आंसर क्या है? B one. Eleventh question, a trial balance facilitates, trial balance किसे फैसिलिटेट करता है? Preparation of profit and loss account, preparation of balance sheet only, preparation of final account की प्रिपरेशन ऑफ ट्रेडिंग अकाउंट। ये इन तीनों पे मदद करता है। तो फाइनल अकाउंट इनका एक कलेक्टिव नेम है, तो इसका आंसर क्या रहेगा? प्रिपरेशन ऑफ फाइनल अकाउंट में ये मदद करता है। Twelfth question, in imprest amount is rupees 500, what will be the amount of reimbursement if following expenses were incurred by the petty cashier during the month? ठीक है, हमने क्या किया था, इम्प्रेस्ट सिस्टम चल रहा था पाँच सौ रुपये का, हर महीने पाँच सौ रुपये उसके पास होने चाहिए स्टार्टिंग। महीने के एंडिंग में हमने देखा उसका टेलीफोन का चार्जेस था पचास रुपये, टिफिन के चार्जेस है टू फिफ्टी, रिपेयर के चार्जेस है दस और, ए, जनरल एक्सपेंसेस है हंड्रेड। तो टोटल एक्सपेंसेस कितने हो गए? Fifty plus two fifty three hundred, three hundred plus hundred four hundred, four hundred plus ten four hundred ten. तो ये ही हम रीइम्बर्स करके उसे चार सौ दस रुपये अगले महीने दे देंगे, क्योंकि जो नब्बे रुपये है वो तो उसके पास पहले के पड़े हुए हैं। अब उसको बराबर करने के लिए हम क्या करेंगे, उसे चार सौ दस अगले महीने फिर से दे देंगे। तो इसका आंसर रहेगा four hundred ten. Postage stamp purchase for rupees thirty by business, this transaction will be recorded in. आपने पोस्टेज स्टैम्प खरीदी है तीस रुपए में, तो ये ट्रांसैक्शन कहाँ रिकॉर्ड होगी? That is in petty cash book. छोटा मोटा खर्चा ना ये। Which of the following is recorded as contra entry? नीचे दिए गए ऑप्शन में से किसे हम contra entry as a contra entry record करेंगे? तो इसका आंसर रहेगा withdrew cash from bank for office use. जब भी ऑफिस यूज के लिए आप पैसा निकालोगे तब भी वो कॉन्ट्रा एंट्री कहलाएगा। अगर पर्सनल यूज के लिए निकालोगे वो तो ड्राइंग हो गई। कॉन्ट्रा एंट्री वो होती है जिसमें कैश भी आएगा और बैंक भी आएगा, ठीक है, तो वो आपका बी ऑप्शन में आ रहा है।
Fifteen question, a bank passbook is a copy of. Bank की पासबुक किसकी कॉपी है? It is a customers account in the bank's book. वो क्या है? कस्टमर का अकाउंट है बैंक की बुक में। तो इसका आंसर क्या रहेगा फिफ्टीन का? A. Sixteen question, a BRS is prepare to know the cause for the difference between. BRS क्यों बनाते हो, किसके बीच में डिफरेंस पता करने के लिए? That the balance as per bank column cash book as well as passbook. तो इसका आंसर क्या रहेगा? बी वन। ठीक है। Seventeenth question, credit means dash in assets and dash of expense. Credit का क्या मतलब है? एसेट्स को क्या करना? एसेट्स की क्रेडिट साइड क्या होती है? माइनस वाली साइड, डिक्रीज करना। And dash of expense, expense को क्या करना? क्रेडिट का भी क्या मतलब है? वो भी डिक्रीज होता है। तो इसका आंसर क्या रहेगा? Decrease and decrease. Eighteenth question, gross profit is, gross profit क्या है? It is excess of sale over cost of good sold. Nineteen question, net profit is computed in the, net profit आप कब कंप्यूट करते हो? Profit and loss account, balance sheet, trial balance की ट्रेडिंग अकाउंट। तो ये कंप्यूट किया जाता है at the time of profit and loss account. Twentieth question, the trial balance shows old provision for doubtful debt rupees three hundred, debtor nine thousand. Assume that provision for doubtful debt is 5% of the debtor, the amount to be recorded in profit and loss account is. तो वो कह रहे हैं जनाब 9000 के हमारे डेटर हैं जिसपे हमने प्रोविजन बनाना है पाँच परसेंट, नौ हज़ार का पाँच परसेंट हो जाता है साढ़े चार सौ रुपये, जिसमें से तीन सौ रुपये पहले का बना हुआ है तो हमें कितना चाहिए? डेढ़ सौ रुपये ही और बनाना है। तो इसका आंसर क्या रहेगा? One fifty debit. Twenty one, arrangement of balance sheet in a logical order is known as, वो किस नाम से जाना जाता है? It is known as marshalling of balance sheet. Twenty two, the primary goal of the financial management is, primary goal क्या है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का? तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का प्राइमरी गोल होना चाहिए, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का प्राइमरी गोल है to maximise wealth of owner. उसका प्रॉफिट कमाना इतना मेन मकसद नहीं है जितना उसका मेन मकसद है जो उसके शेयर होल्डर्स हैं उनका शेयर की वैल्यू बढ़ा दूं। ठीक है।
तो 23, if the capital at the end of the accounting period is 50,000, the net profit for the year is 15,000, drawing is 3,000, what is the capital at the beginning of the period? Capital at the end कितना है? 50,000, नेट प्रॉफिट हो गया 15,000, ठीक है, नेट प्रॉफिट कितना है? 15,000। तो हम 50,000 में से प्रॉफिट हमारा असली में, अ, कैपिटल एट द बिगनिंग में ऐड होता है, लेकिन इधर हमें एंड दिया है तो इसमें से हम 15,000 माइनस कर देंगे। और 3,000 हमारी ड्राइंग है, ड्राइंग हमारी लेस होती है तो इधर हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो आपका आंसर आ जाता है 38,000। तो 23 का आंसर क्या है, A one. 24, in the absence of agreement, ये आपका आ गया है पार्टनरशिप का। Interest on loan advance by partner is allowed at the rate of, अगर आपका एग्रीमेंट एब्सेंट है तो इंटरेस्ट ऑन लोन किस रेट पे दिया जाता है, it is given at 6%। 25, current account of the partner should be opened when the capitals are. Current account हमने पार्टनर के कब ओपन करने होते हैं, जब उसकी कैपिटल क्या होगी, जब उसकी कैपिटल फिक्स्ड होगी। 26, at the time of admission if any surplus is available then it is distributed among the partner. वो कह रहे हैं अगर एडमिशन के टाइम पे कोई भी सरप्लस अवेलेबल है तो वो हमने पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है in which ratio, it is distributed to old partners in old ratio, क्योंकि उसमें हक सिर्फ और सिर्फ पुराने पार्टनर्स का है और किस शेयर में, पुराने शेयर में ही। 27, which of the following is not the condition of reconstitution of partnership. Reconstitution of partnership का नीचे दिए गए कौन सी कंडीशन नहीं है, तो इसका आंसर आ जाता है that dissolution of partnership firm, उसकी कंडीशन नहीं है। बाकी सब एडमिशन आप लगा लो, डेथ लगा लो, चेंज इन रेशियो लगा लो, ये सब उसकी कंडीशंस हैं। 28, which of the following is not true. नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन सा ट्रू नहीं है, नॉट ट्रू बोल रहे हैं। पहला ऑप्शन वो बोल रहा है when a new partner is admitted he is entitled to share profit and loss. Calculation of sacrificing ratio is necessary, uh, when the new partner will bring pre-, premium for goodwill. Yes, it is necessary. Goodwill can have a existence separate from a organization, तो ये गलत है, तो इसका आंसर यही रहेगा। वो बोल रहे हैं कि गुडविल जो है उसकी एग्जिस्टेंस अलग होती है as compare to the organisation.
29, by whom PFMS public financial management system has been developed, किसने बनाया है? तो ये बनाया था मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने, ठीक है। Thirtieth question, the fundamental objective of audit of a company is to, fundamental objective क्या है कंपनी का ऑडिट करने के लिए? जो कंपनी की ऑडिटिंग होती है उसका फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव, मेन मकसद क्या है? उसका मेन मकसद होता है to detect and prevent errors and fraud. तो इसका आंसर क्या रहेगा? बी वन। तो आज के लिए इतना ही था क्वेश्चन, आगे भी आपके लिए थोड़े से मॉडल पेपर्स लाने की मैं कोशिश करूंगा। तो आज के लिए इतना ही guys, thank you, have a good day and enjoy day guys. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। तो thank you, have a good day.